स्टूडेंट, ये है 2023 और 24 के सेशन का सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। यदि आपकी परीक्षा कल परसों लगी हुई है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा ताकि आपको आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। क्योंकि इस वीडियो में आपको वो सारे कॉमन और कंपलसरी क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो कि आपके एग्जाम में हमेशा रिपीट ही होते होते हैं, ठीक है। तो एंड तक बने रहेंगे तो सफलता आपको बहुत ही ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पूरी जानकारी के लिए बता दें, यहाँ पर आप लोग पूरा प्रूफ देख लीजिए। ये इसी वर्ष 2024 का पेपर है, थर्ड सेमेस्टर का है, सब्जेक्ट सोशोलॉजी समाजशास्त्र है, प्रश्न पत्र का नाम सोशल चेंज एंड ठीक है, सोशल मूवमेंट इन इंडिया। ये भी रिसेंटली परसों ही पेपर हुआ है, कुछ यूनिवर्सिटियों में कल पेपर है, कुछ में परसों है। तो जिनकी परीक्षा आने वाले दिनों में है, ठीक है, उनको जरूर देखना चाहिए। और इसमें पहले इस मॉडल पेपर से कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, उनको हम आपको पहले सिलेक्ट कराएंगे। उसके बाद हमने इन सभी क्वेश्चनों के आंसर की पीडीएफ भी तैयार की है। इसके अलावा और भी जो वांटेड क्वेश्चन जो कि परीक्षा में हमेशा पूछे जा चुके हैं उनके भी क्वेश्चन आंसर मैंने तैयार किए जो कि आपको सिलेक्ट कराने वाले हैं कि कौन-कौन से तैयार करना। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। तो पहला क्वेश्चन है कि सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कुल मिला के अस्सी प्रतिशत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये हमेशा नहीं रिपीट होता। लेकिन मान लीजिए कि पाँच बार परीक्षा हुई है सोशोलॉजी की तो इसमें तीन बार ये प्रश्न आया है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इस बार भी आपकी परीक्षा में आ सकता है, क्योंकि इस देखिए 2024 में ये क्वेश्चन पूछा गया तो आपकी परीक्षा में आ सकता है। तो इस पर आपको थोड़ा ध्यान दे लेना, क्योंकि अति लघु का क्वेश्चन है तो ज़्यादा डिटेल में तैयार करने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा तैयार कर लेंगे बस, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अस्थानीयकरण, ये इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन मतलब कि इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, आप चाहे तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, बेशक मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए हम प्रेफर नहीं करेंगे कि इसको आप प्रिपेयर करें, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये most very very top level का क्वेश्चन है, ये हमेशा फंसता है कि सार्वभौमिकरण, ठीक है, ये टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसका उत्तर हमने तैयार कर लिया है, उसको अभी हम आपको देने वाले हैं, कैसे आपको हम देंगे वो पूरी जानकारी भी बता रहे हैं, ठीक है। इसका उत्तर हमारे पीडीएफ में है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्रांति, क्रांति से जुड़ा भी क्वेश्चन आता, वो चाहे समाज सामाजिक क्रांति हो या फिर मान लीजिए अन्य टाइप की जो क्रांति होती है उन वो हो, ठीक है। लेकिन आपको पहले क्रांति के बारे में पढ़ लेना है, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस बार भी उम्मीद है कि फंसेगा फंसेगा, ठीक है, टॉप लेवल का, ठीक है। जन जनन किए के बारे में पढ़ना है, लेकिन ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, इसे इग्नोर ही कर दीजिएगा, मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट संघर्ष से जुड़ा एक क्वेश्चन पक्का फंसेगा फंसेगा, हमेशा फंसता है। लौकिकीकरण ये कभी कभार फंसता, हमेशा नहीं फंसता, तो आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। देखिए हम आपको उस तरीके से बता रहे हैं जैसे कि मान लीजिए आपकी परीक्षा जो है कल लगी है, परसों है, ठीक है, तो आप लोग अगर इन सभी क्वेश्चनों को तैयार करेंगे और सभी का उत्तर तैयार करेंगे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर आपकी परीक्षा दो ही तीन दिन में, चार दिन में है, तो हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताएं जो हंड्रेड परसेंट आने की उम्मीद हो। अगर मान लीजिए दस पंद्रह या फिर बीस पच्चीस दिन एक महीने होते आपके एग्जाम को होने को, तो हम कहते हैं कि हाँ भाई इस क्वेश्चन भी तैयार कर लीजिए, ये भी हो सकता आ जाए, ठीक है। तो इसलिए हम आपको वही सिलेक्ट करा रहे हैं जो एग्जाम में आने की पूरी की पूरी उम्मीद है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महिला आंदोलन 100% हमेशा फंसता ही फंसता है क्वेश्चन, कोई ऐसी परीक्षा नहीं गई जिसमें ये क्वेश्चन ना आया हो, तो ये 101% मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमीकरण, ये भी कई बार आ चुका है तो आपकी परीक्षा में इस बार भी आएगा, ये भी 100% वेरी वेरी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसाधन जुटाना, ये कभी कदार आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपकी परीक्षा में करीब करीब 10 क्वेश्चन दिए जाएँगे अति लघु उत्तरीय में, ठीक है, और उसमें दिए गए क्वेश्चनों का उत्तर आपको लिखना होगा, और जो जो मैंने इसमें दिए गए अति लघु उत्तरीय प्रश्न बताए इनको तो आपको विशेष करके जरूर ध्यान देना है, बाकी आप चाहे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर हमारी महासंग्राम पीडीएफ मिलेगा, लेकिन वो कैसे मिलेगी आपको वो भी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अब लघु उत्तरीय में हम आपको सिलेक्ट करा दे रहे हैं कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, क्योंकि भैया सिलेक्ट कराना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि क्वेश्चन तो भैया हज़ारों दो हज़ार की संख्या में रहते हैं, ठीक है। तो आप कौन-कौन से तैयार करें, ये भी तो एक बड़ा क्वेश्चन है, तो वो हम आपको बताने का कार्य कर रहे हैं ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल जाए कि वही सारे क्वेश्चन तैयार करें जो हमेशा रिपीट होते हैं। तो पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि सामाजिक परिवर्तन के रेखीय एवं चक्रीय सिद्धांत से आप क्या समझते हैं। जहां तक मुझे एक्सपीरियंस है पिछले 8 ईयर का, तो मुझे जानकारी है कि ये प्रश्न कई बार परीक्षा में फंस चुका है। रेखीय एवं चक्रीय सिद्धांत, ये दोनों बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ये जो समाज होता है इसमें जो परिवर्तन होते हैं इसमें कुछ सिद्धांत होते हैं, तो उसमें एक सिद्धांत है रेखीय सिद्धांत और दूसरा है चक्रीय सिद्धांत, ठीक है। तो इस सामाजिक जो परिवर्तन होता है तो इन जो सिद्धांत होते हैं इनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार फंस चुका है, तो इसको आपको जरूर प्रिपेयर करना है। इसका उत्तर भी हमारे महासंग्राम पीडीएफ में डाल दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सांस्कृतिक विलंबना से आप क्या समझते हैं, सांस्कृतिक विलंबना के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। ये हमेशा नहीं आता है, कभी-कभी आता, तो ये कुल मिला के 80% महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसका उत्तर तैयार कर सकते हैं आप लोग, और बेशक अगर आपके पास समय नहीं है तो इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन कई बार आ चुका है, हमेशा नहीं आता लेकिन कई बार परीक्षा में आ चुका है, ठीक है। कई बार का मतलब ये हो गया जैसे कि पाँच छः बार, छः बार परीक्षा हुई तो ये प्रश्न 4 बार आया है, ठीक है, 3 बार तीन परीक्षाओं में, मतलब 2 परीक्षाओं में नहीं आया, इस टाइप का है। और जैसे कि ऊपर वाला प्रश्न है, ये वाला प्रश्न हमेशा फंसता है, वैसे 6 बार परीक्षा हुई तो छहों बार प्रश्न ही आया है, ठीक है, एग्जाम में। ओके, अगला प्रश्न है कि भारतीय समाज पर वैश्वीकरण के प्रभावों की व्याख्या कीजिए। ये भी 50-50 वाला क्वेश्चन है, कभी आता कभी नहीं आता, तो आप इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सामाजिक आंदोलन, आंदोलन की अवधारणा को स्पष्ट करते हुए इसकी विशेषताएं बताइए। ये वेरी वेरी टॉप लेवल का 100% क्वेश्चन आने वाला है आपकी परीक्षा में, हमेशा फंसता है, ठीक है। और आप लोग परीक्षा देकर आएंगे तो आप लोग खुद ही बोलेंगे कि हाँ सर ये प्रश्न आ गया है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका भी उत्तर हमने तैयार किया जो कि अभी आपको देने वाले टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है।
ओके, इस मॉडल पेपर में दिए गए सारे के सारे क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि कंपलसरी आएंगे ही आएंगे, उनको हम आपको बता ही रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया गया है कि भैया भारत में श्रमिक यानी कि जो आ, मतलब कि लेबर होते हैं, ठीक है, उनके भी कुछ मतलब कि अपने ए, जो उनकी मान लीजिए कि रिक्वायरमेंट होती है, कुछ ज़रूरतें होती हैं, कुछ अपनी मांगें होती हैं, उनको पूरा करने के लिए श्रमिक आंदोलन भी किया गया था, ठीक है। तो श्रमिक आंदोलन किस लिए किया गया, क्यों किया जाता है और इसका शुरुआत कब से हुई, ये सारी चीज़ें आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिखना होगा, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसका भी उत्तर मैंने तैयार कर लिया जो कि अभी आपको हम दिखाने वाले और देने वाले भी। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट परीक्षा में सफलता के लिए ये क्वेश्चन है, इसको जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बहुत ही पॉपुलर समाजशास्त्री जिनका नाम है, ठीक है, कार्ल मार्क्स, ठीक है, यहाँ पर सिर्फ मार्क्स लिख दिया गया है, मार्क्स लिख दिया नहीं कि इनका पूरा नाम होता है कार्ल मार्क्स, ठीक है, इनका पूरा नाम है, ठीक है। तो सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं किया जाएगा, लेकिन इतना जरूर आता है कि सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। मार्क्स के या फिर अन्य किसी जो हमारे समाजशास्त्री हैं उनसे उनको लेकर क्वेश्चन हो सकता है कि भैया जैसे कि अगस्त काम्टे के अनुसार सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत बताइए, ठीक है, या फिर मैक्स वेबर के अनुसार सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत बताइए, ठीक है, या फिर तरह अन्य जो हमारे विद्वान हैं उनके अनुसार अलग अलग ये परिवर्तन के सिद्धांत पूछा जा सकता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके। अब हम आ जाएंगे दीर्घ उत्तर में। अब दीर्घ उत्तर में कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं उनके बारे में हम आपको जानकारी दे दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे। दीर्घ उत्तर पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी गई है। और पहला प्रश्न है कि सामाजिक आंदोलन के विभिन्न प्रकार बताइए, यानी कि जो समाज के कुछ नियम होते हैं, कुछ उद्देश्य होते हैं, उनको पूर्ति के लिए ही आंदोलन किए जाते हैं। जैसे कि समाज को कुछ जरूरत है गवर्नमेंट से, या समाज में कुछ गलत हो रहा है, ठीक है, तो तभी ये आंदोलन, जब किसी चीज़ की ज़रूरत होती है या फिर कुछ चीज़ गलत हो रही है उसकी रोकने के लिए ही आंदोलन किए जाते हैं। तो समाज में जो विभिन्न प्रकार के सब अलग-अलग टाइप के जो आंदोलन होते हैं उनके बारे में लिखना है। तो भैया इसको आपको डिटेल में ही लिखना पड़ेगा, कम से कम 500 शब्दों में, तभी आपको इसके लिए 10 नंबर निर्धारित किए जाएंगे। इस बात को ध्यान रखेंगे। 10 नंबर लेना है तो कम से कम आपको 3 से 4 पेज कम से कम लिखना ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, इसके विभिन्न प्रकारों या विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ये भी सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा से जुड़ा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, चाहे अति लघुत्तरीय में आए, चाहे लघुत्तरीय में आए, चाहे दीर्घ उत्तरीय में आए, और आएगा हंड्रेड परसेंट श्योर है, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में विभिन्न पर्यावरणीय आंदोलन की प्रकृति एवं उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। ये भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है, वो चाहे अति लघु उत्तरीय में फंसा है, चाहे लघु उत्तरीय में, चाहे दीर्घ उत्तरीय में, मतलब पेपर अगर होगा समाजशास्त्र थर्ड सेमेस्टर का तो उसमें क्वेश्चन नब्बे प्रतिशत फंसता ही फंसता है, ठीक है।
और अगला प्रश्न है कि सोरोकिन के सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। जरूरी नहीं कि सोलो सोरोकिन जो प्रमुख विद्वान है, समाजशास्त्री है, इन्हीं के अनुसार सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत आ जाए। किसी अन्य विद्वान या फिर किसी अन्य समाजशास्त्री के सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत के बारे में पूछा जा सकता है। जैसे ऊपर कार्ल मार्क्स जो समाजशास्त्री उनके अनुसार पूछा गया था भैया समाज परिवर्तन के सिद्धांत क्या है। मतलब कि बहुत सारे हमारे समाजशास्त्री हैं, बहुत सारे विद्वान हैं, उनके अनुसार समाज के परिवर्तन के जो सिद्धांत है, समाज के परिवर्तन की परिभाषा है, समाज के परिवर्तन के मतलब है, वो अलग अलग इन्होंने दिया है, ठीक है। तो सबकी परिभाषा और सबके जो उद्देश्य है, सबका जो मतलब है वो अलग अलग है, ठीक है। तो आप जैसे कि प्रमुख है, जैसे कार्ल मार्क्स हो गए, अगस्त काम्टे हो गए या फिर मैक्स वेबर जी हो गए, इनसे संबंधित ज़्यादा आते हैं, ठीक है। सोरोकिन से बहुत कम आता है तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। तो एजिटिव आपको आपके परीक्षा में ऐसे ही पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा जब भी आप पेपर देने जाएँगे। और जो क्वेश्चन है वो यही सारे तो नहीं आएँगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो जो मैंने आपको बताए हैं इस प्रकार के आपके परीक्षा में प्रश्न इस मॉडल पेपर से नब्बे प्रतिशत फंसेंगे। अब हम आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर की जो पीडीएफ तैयार की है उसकी ओर ले चलते हैं। और इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन सारे कॉमन और कंपलसरी वाले क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। कृषक आंदोलन यानी कि जो कृषि यानी कि जो किसान लोग होते हैं उनकी कुछ डिमांड होती है, उनको कुछ रोकना है या फिर उनकी कोई मांग है उसको पूरा करने के लिए कृषक आंदोलन किया जाता है। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं कि अंग्रेजों का जब शासन था उस समय भारतीय कृषि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन किए जाने के कारण कृषि क्षेत्र में हलचल पैदा हो गई। भारतीय किसान आर्थिक आधार पर कमजोर होते चले गए, यानी कि जो पैदावार होती थी, ठीक है, उसमें क्या करते जो अंग्रेज लोग लेते थे वो ज़्यादा हिस्सा ले लेते थे। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए कि कोई चीज़ मान लीजिए कि सौ क्विंटल हुई तो, तो उसमें से क्या होता था, पचहत्तर क्विंटल लोग अंग्रेज जो शासन करते थे वो ले लेते थे, बाकी की पच्चीस प्रतिशत किसान को देते थे। तो उससे उनको बहुत सारी समस्याएँ आती होती, उनका जो पर डे का जीवन था वो अच्छे तरीके से व्यतीत नहीं हो पा सक व्यतीत नहीं हो पा रहा था, उनका जो पेट है वो पूरी तरह भर नहीं पा रहा था, उनको समस्याएँ आ रही थी, इसलिए कृषक आंदोलन छेड़ा गया। इस बात को ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार हम आपको बता भी चुके हैं। श्रमिक आंदोलन, ये महासंग्राम रिवीजन क्लास है, इसको हम इन क्वेश्चनों को मैंने कई बार बता चुके हैं आप सभी को, लेकिन फिर से हम आपको बताना चाह रहे हैं क्योंकि परीक्षा लगी है। देखिए ये प्रश्न ऊपर मॉडल पेपर में पूछा गया था ना, ये उसी का उत्तर तैयार कर लीजिएगा। दलित से आप क्या समझते हैं, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है, यानी कि पिछड़े वर्ग वाले जो होते हैं, दलित गरीबी रेखा के नीचे वाले, ये उनसे जुड़ा क्वेश्चन कई बार ये भी आ चुका है। दलित आंदोलन, ठीक है, ये सारे कॉमन और हंड्रेड परसेंट मतलब कि गारंटी वाले क्वेश्चन जो कि फंसते ही फंसते हैं, ठीक है। दलित आंदोलन, दलित से आप क्या समझते हैं, श्रम श्रमिक आंदोलन, कृषक आंदोलन और महिला आंदोलन। देखिए ये भी क्वेश्चन ऊपर पूछा गया था ना, अभी आपने देखा था मॉडल पेपर में पूछा गया था ना, देखिए उसी का उत्तर है ये, पढ़ लीजिएगा। पर्यावरण आंदोलन, ये देखिए ये प्रश्न आपके दीर्घ उत्तर में पूछा गया था ऊपर वाले मॉडल पेपर में, जो भी आपको मॉडल पेपर दिखाया था लघु उत्तर में, सॉरी दीर्घ उत्तर में ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, पर्यावरण आंदोलन और उसके प्रकार के बारे में बताइए, तो ये उसका उत्तर देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद दलितों के धार्मिक नियम, ये कभी कदार आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है।
और घरेलू हिंसा के प्रमुख स्वरूप का उल्लेख कीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है तो इस बार भी उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है, ओके। देखिए आप सारे के सारे प्रश्न भी हैं और उसका उत्तर भी हमने प्रस्तुत किया आप लोगों की समझ, जैसे कि प्रगति तथा विकास में डिफरेंस या फिर एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है, ये भी इंपॉर्टेंट, इसको भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। सांस्कृतिकरण, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, क्वेश्चन अभी ऊपर पूछा गया था, सांस्कृतिकरण वाला जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन था उसमें क्वेश्चन था, ठीक है, उसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, ओके। सामाजिक उद्विकास, ये भी आपके लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय में ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है, इसका भी उत्तर दिया गया, आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। उद्विकास की कुछ विशेषताएं, इनको पॉइंट वाइज करके ध्यान दे देना है। और ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन एवं सामाजिक उद्विकास में डिफरेंस बताइए, ये हंड्रेड परसेंट उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है, प्रिपेयर कर लीजिएगा इसको भी, ठीक है। भारत में पश्चिमीकरण पर टिप्पणी लिखी, ये क्वेश्चन आपने ऊपर ऊपर देखा था मॉडल पेपर में, अति लघु उत्तर में पूछा गया था, उसी का उत्तर है, देख लीजिए आप लोगों के समझता है, ठीक है। सामाजिक संरचना के अर्थ को स्पष्ट करते हुए संरचना के तत्वों को बताइए, तो सामाजिक संरचना से जुड़ा है क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, चाहे अति में आए चाहे लघु में आए चाहे दीर्घ में आएगा, वो आएगा जरूर, ठीक है। उन्नीसवीं शताब्दी में होने वाले सुधार आंदोलन के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए, कभी कदार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन, ये हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा दीजिए तथा सामाजिक परिवर्तन के कारकों का वर्णन कीजिए, हंड्रेड परसेंट वाला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन फंसता हमेशा एक सौ एक परसेंट आ ही जाएगा, ठीक है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए हमारे पास ज़्यादा समय है नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसका उत्तर प्रस्तुत कर दे रहे हैं और बिल्कुल आसान भाषा में, जिसको कोई बच्चा भी आसानी से तैयार कर सकता है, ठीक है। ओके, सूचना प्रौद्योगिकी देख लीजिए, ये प्रश्न ऊपर अति लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न था कि सूचना प्रौद्योगिकी के बारे में बताइए, जो ऊपर मॉडल पेपर था उस मॉडल पेपर का ये पहला प्रश्न था सूचना प्रौद्योगिकी के बारे में बताइए, तो उसी का उत्तर देख लीजिए, ठीक है। ये सब हम आपको पहले बता रखे थे और वही मॉडल पेपर में पूछे गए, और आप भी तैयार करके जाएंगे तो आपकी परीक्षा में सारे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। धर्मनिरपेक्षीकरण, ये भी अति लघु उत्तरीय में ज़्यादा प्रश्न आता है, ठीक है, ठीक है। धर्मनिरपेक्षीकरण को लौकिकीकरण कहते हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन अभी ऊपर मॉडल पेपर जो था ना उसमें ये क्वेश्चन आया था, आपने देखा भी था, लौकिकीकरण से जुड़ा, ठीक है। आप चाहे धर्मनिरपेक्षीकरण कह लीजिए या फिर लौकिकीकरण कह लीजिए, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों एक ही चीज़ है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओके, सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग है। देखिए रखिए, मैंने आपको बताया था क्वेश्चन आता है और हमेशा आता है, और आपकी परीक्षा में देखिए ऊपर फंसा भी है और आपकी परीक्षा लगी उसमें भी आएगा। रेखीय सिद्धांत, चक्रीय सिद्धांत, ये कॉमन क्वेश्चन है, ये हमेशा फंसते ही फंसते हैं। इस वीडियो में हमने वही सारे क्वेश्चन आपको बताने का प्रयास किया है, प्रश्न और उसका उत्तर, जो हंड्रेड परसेंट वाले क्वेश्चन जो कि परीक्षा में हमेशा फंसते ही फंसते हैं, ठीक है, देख लीजिए। ओके, उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चन हैं जो ऊपर मॉडल पेपर में दिए गए हैं, उनमें से एक दो तीन क्वेश्चन जो होंगे उनका उत्तर इस वीडियो में शायद नहीं है, उनको आप अपने अकॉर्डिंग इंटरनेट पे गूगल करके सर्च करके पढ़ लीजिएगा, आपको हेल्प मिल जाएगी। बाकी इस महासंग्राम पीडीएफ से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, आपको सफलता मिलेगी पूरी। बाकी हमारे पास एक और पीडीएफ है, अगर जो छात्र कहेंगे उसको वो भी हम पीडीएफ अटैच कर देंगे तो पूरा का पूरा हमारे ही पीडीएफ से पेपर फंसेगा, पक्का श्योर है, ठीक है।
बाकी इस पीडीएफ को हम Telegram व्हाट्सएप पे अटैच कर देंगे, तो वहाँ से इन सभी का उत्तर आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। वहीं पर हम डाल देंगे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Telegram व्हाट्सएप दोनों का, और मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको वहीं पर सेंड कर देंगे। जय हिंद। ओके, और मॉडल पेपर सेंड कर दीजिएगा, जब पेपर आपका हो जाएगा तो क्वेश्चन पेपर हमें सेंड कर दीजिएगा, ताकि हम और भी जो स्टूडेंट हैं उनकी हेल्प कर पाएँ। जय हिंद।